तो कैसे हो मेरे चीतो, आज के वीडियो में हम फोड़ने वाले हैं कक्षा 10 की विज्ञान के चैप्टर नंबर 2 को। मेरे इस one shot video को अगर आप पूरा देखोगे ना, मैं हर एक चीज़ आपको एनिमेशन की मदद से समझाऊंगा, वीडियोग्राफी की मदद से समझाऊंगा और आपको एक बार में ही आ जाएगा, ये मेरा दावा है। और सारे क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम से यहीं से आएंगे, ये मैं दावा ठोक के बोल रहा हूँ। बस आराम से सुनो और देखो। इसका नोट्स जो है पीडीएफ वो भी आपको फ्री में मिल जाएगा, ठीक है। बस वीडियो को पूरा देखते रहो और चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। चैप्टर का नाम हमारा क्या है? अम्ल क्षारक एवं लवण, ठीक है। तो बोर्ड एग्जाम में अम्ल क्या है, ठीक है, लवण क्या होता है, क्षारक क्या होता है, इन पे प्रश्न आते हैं और आएंगे ही आएंगे। तो एक एक चीज़ को हम डिटेल में समझेंगे और ये बहुत ही आसान से चैप्टर है। तो सबसे पहले बात करेंगे अम्ल, ठीक है। अम्ल क्या होता है? अगर मैं बात करूं, हमारे पास एक लिटमस पत्र है, ठीक है। लिटमस पत्र क्या होता है? एक इंडिकेटर होता है, सूचक होता है, जो हमें सूचक किसे कहते हैं? जो हमें किसी के बारे में सूचना देते हैं, है ना। तो ये देखो, ये हमारे पास क्या है, ये एक नींबू है और ये हमारे लिटमस पत्र है। मैंने लिटमस पत्र को ना इस नींबू के ऊपर रख दिया, तो फिर क्या होगा, ये जो लिटमस पत्र है, देखो अम्ल जो होता है ना, अम्ल एसिड शब्द लैटिन भाषा के शब्द एसिड से बना हुआ है, जिसका मतलब होता है खट्टा, ठीक है। अम्ल है ना, जो अम्ल को अंग्रेजी में हम क्या कहते हैं, एसिड कहते हैं, ठीक है। और एसिड किस शब्द से लिया गया? एसिड लैटिन भाषा से लिया गया, जिसका मतलब होता है खट्टा। और अम्ल क्या होता है? अम्ल ना स्वाद में खट्टे होते हैं, ठीक है। स्वाद में कैसे होते हैं? खट्टे होते हैं। और ये नीले लिटमस पत्र को क्या कर देते हैं? लाल कर देते हैं। अम्ल की विशेषता क्या है मैं आपको बताता हूँ। देखो, ये स्वाद में खट्टे होते हैं, ठीक है। और अगर इसको जलीय विलयन में हम रखें तो ये कौन सा आयन देता है? H पॉजिटिव आयन देता है, ठीक है। अगर कोई चीज अम्ल है तो समझ जाओ कि भैया वहां पर H पॉजिटिव आयन है, ठीक है। क्या आयन है? H पॉजिटिव आयन है, ठीक। ये जलीय विलयन में H पॉजिटिव आयन देते हैं और अम्ल लिटमस पत्र पर भी प्रतिक्रिया देते हैं और ये नीले लिटमस को लाल कर देते हैं। देखो स्टार्टिंग में जब मैंने जब डाला था तो ये नीला था, अब थोड़ी देर बाद ये क्या हो जाएगा, लाल लिटमस पत्र नीला हो गया है। तो बोर्ड एग्जाम में प्रश्न आ जाता है, अगर कोई चीज, अगर लिटमस नीले से लाल हो जा रहा है तो वो वस्तु, वो विलयन का स्वभाव कैसा होगा? एक नंबर में आता ऑब्जेक्टिव में, तो आप बोलेंगे कि भैया यहाँ लिटमस पत्र नीले से लाल हो जा रहा है, अर्थात वो जो वस्तु है, वो जो विलयन है, वो अम्ल है, ठीक है। वो क्या है? अम्ल है। और अगर ये अम्ल है तो जो अम्ल का पीएच मान होता है, अभी पीएच मान के बारे में बताऊंगा, पीएच मान अम्ल का 7 से कम होता है, ठीक है, पीएच मान अम्ल का क्या होता है भैया? सात से कम होता है। ठीक है, तो ये देखिए फिर से एक बार बता देता हूँ वन शॉट कि भैया अम्ल क्या है। अम्ल का मतलब होता है खट्टा स्वाद, जो वस्तु स्वाद में खट्टी हो, जो नीले लिटमस पत्र को लाल कर देती हो, ठीक है, जो जलीय विलयन में एच पॉजिटिव आयन देती हो, उसे हम अम्ल कहेंगे। और अम्ल का जो पीएच मान होता है भैया वो सात से कम होता है। ये सारी जानकारी मैंने यहाँ पर रख दी है अम्ल के बारे में। मजा आया? ठीक है, सिंपल आपके नोट्स भी बन जाएंगे। देखो भैया मैं आपको ये नोट्स तो दे ही दूंगा पीडीएफ फॉर्मेट में, लेकिन जब आप नोट्स खुद लिख के बनाओगे ना, आपका रिवीजन भी हो जाएगा, आपकी अच्छी नोट्स भी बन जाएगी। और जब आप खुद के लिखे हुए नोट्स को रिवाइज करोगे ना, फटाफट समझ में आ जाता है। ये मानते हो कि नहीं? तो नोट्स आप खुद बनाओ, ये भी आपको मैं दे दूंगा, टेंशन मत लो। बस वीडियो को पूरा देखो और शेयर जरूर करना है। ठीक, अब हम बात करेंगे अम्ल की परिभाषा। एग्जाम में आ जाता है कि अम्ल किसे कहते हैं, तो आप कैसे लिख सकते हो। ठीक है, अम्ल किसे कहते हैं, आप कैसे लिख सकते हो, वो देखेंगे। तो देखिए पहली जो परिभाषा है वो क्या है कि वे पदार्थ जिनका स्वाद खट्टा होता है, जो नीले लिटमस पत्र को लाल कर देते हैं, अम्ल कहलाते हैं। ठीक, या फिर उदाहरण के तौर पर क्या है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है H C L, H two S O four है, सल्फ्यूरिक एसिड, सल्फ्यूरिक अम्ल, ठीक है, एच एन ओ थ्री है, C S three C O H है। तो ये चार उदाहरण भी मैंने आपको दे दिए, कम से कम दो तीन, दो तो याद ही रखना है। और हाँ भाई, कभी भी आपके एग्जाम में अगर आता है कि अम्ल किसे कहते हैं और आप बस यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख रहे हो, तो उसे इनकम्प्लीट माना जाएगा जब तक आप उसका उदाहरण या ज़रूरत पड़े तो समीकरण नहीं दे रहे हो। उदाहरण पूछे या ना पूछे, आपको ज़रूर देना है। ठीक है भाई, ये चीज़ आप हमेशा याद रखिएगा कि विज्ञान में उदाहरण हमें देना ही है, भले ही पूछे या ना पूछे। ठीक है, अब हम बात करेंगे अम्ल के प्रकार के बारे में। अब अम्ल है तो अम्ल के कई सारे प्रकार हैं, है ना, तो वो प्रकार क्या होते हैं। सबसे पहला जो है, देखो भैया, अम्ल के प्रकार में आ जाएगा, दो प्रकार के अम्ल होते हैं। एक होता है प्रकृति प्रदत्त अम्ल, वो अम्ल जो भगवान ने खुद हमें दिया है, और जो भी चीज़ भगवान देता है वो सब अच्छा होता है, वो सब हार्मफुल नहीं होते, ठीक है। और एक होता है खनिज अम्ल, ठीक है, जो खनिज अम्ल क्या होता है वो मैं बताऊंगा मैं आपको। प्रकृति प्रदत्त अम्ल को कहते हैं नेचुरली अक्यूरिंग एसिड्स अंग्रेजी में, और खनिज अम्ल को हम कहते हैं मिनरल एसिड्स अंग्रेजी में। ठीक है, वो बस नॉलेज के लिए बता रहा हूँ आपको, अंग्रेजी में याद नहीं करना है। ठीक, देखिए, प्रकृति प्रदत्त अम्ल क्या होते हैं? तो प्रकृति प्रदत्त अम्ल दुर्बल अम्ल होते हैं। अम्ल भी दो प्रकार के होते हैं, एक दुर्बल अम्ल होता है, एक प्रबल अम्ल होता है, ठीक है। क्षार भी दो प्रकार के होते हैं, एक दुर्बल क्षार होता है, एक प्रबल क्षार होता है, वो हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है, इस पर प्रश्न भी आता है। तो प्रकृति प्रदत्त अम्ल जो दुर्बल होते हैं, जो तनु होते हैं, सांद्र होते हैं, तो और ये अगर जो कोई दुर्बल है, जो तनु है, ठीक है, वो हानिकारक नहीं होगा, ठीक। हमारे अनेक खाद्य पदार्थों में ऐसे तनु अम्ल विविध मात्रा में रहते हैं। जैसे मैं अगर आपको बोल दूं इमली, ठीक है, कोई भी खट्टा पदार्थ ले लो, जो आम, जैसे आम, कच्चे आम, ठीक है, इनमें खट्टापन होता है और जिनमें खट्टापन है वह हमारे उसमें एसिड होगा ही होगा, अम्ल होगा ही होगा। और हमारे बॉडी के लिए भी विटामिन सी इसमें बहुत प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। खट्टे पदार्थों में विटामिन सी पाया जाता है और विटामिन सी हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये आप जानते हो, है कि नहीं। जैसे अगर मैं बात करूं, ये कुछ उदाहरण आ गए, ये जैसे मेलेइक अम्ल मिलता है, मेलेइक अम्ल कहाँ मिलता है? सेब में। ऑब्जेक्टिव प्रश्न आ जाते हैं एग्जाम में कि सेब में कौन सा अम्ल पाया जाता है, चार ऑप्शन दे देगा, तो सही ऑप्शन क्या होगा? मेलेइक अम्ल पाया जाता है। संतरे में कौन सा अम्ल पाया जाता है? संतरे में पाया जाता है सिट्रिक अम्ल, संतरे में पाया जाता है सिट्रिक अम्ल। इमली में पाया जाता है टार्टरिक अम्ल। ये सभी जो अम्ल है वो हमारे बॉडी के लिए बहुत ही आवश्यक है, ठीक है। टमाटर में पाया जाता है ऑक्जेलिक अम्ल, ये हमारे हार्ट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ऑक्जेलिक अम्ल, ठीक है। तो ये कुछ प्रकार के मैंने आपको नेचुरल फॉर्म में जो भगवान ने हमें दिए हैं, ठीक है, जो प्रकृति प्रदत्त अम्ल हैं, उनके चित्र भी मैंने आपको दिखा दिए, उनमें कैसा अम्ल पाया जाता है वो भी मैंने आपको बता दिया, ठीक हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट, कुछ सामान्य फलों और खाद्य पदार्थों में उपस्थित अम्ल इस प्रकार होते हैं, ठीक है। जैसे अगर मैं बात करूं, देखिए फल हमारे इस तरफ खाद्य पदार्थ है, उस तरफ हमारा अम्ल है। देखिए सिट्रिक फल हुआ, प्याज हुआ, इनमें जो अम्ल पाया जाता है एस्कॉर्बिक अम्ल, ठीक है, इनमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, ठीक है, जो हमारे बॉडी के लिए बहुत ही आवश्यक है। एग्जाम में आता है, ये टेबल याद कर लीजिएगा, इन पर आधारित ऑब्जेक्टिव प्रश्न आ सकते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। सेब, सेब में जो अम्ल मिलता है, अभी मैंने बताया था मैलिक अम्ल मिलता है। दही जो हम खाते हैं, दही में लैक्टिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है। इमली, इमली में पाया जाता है टार्टरिक अम्ल। फिर आता है सिरका, सिरका में पाया जाता है एसिटिक अम्ल, ठीक है। ठंडे पेय पदार्थ जो होते हैं उनमें पाया जाता है कार्बोनिक अम्ल। संतरा, इसमें पाया जाता है सिट्रिक अम्ल। और टमाटर, इसमें पाया जाता है ऑक्जेलिक अम्ल।
ठीक हो गया। इस चार्ट को लिख के याद कर लेना, दो चार बार पढ़ोगे ऑटोमेटिकली आपके दिमाग में छप जाएगा। अब हम बात करेंगे खनिज अम्ल। खनिज अम्ल बेसिकली क्या होते हैं दोस्तों, जिनको हम मानव बनाते हैं, अब जो मनुष्य वो खुद बनाते हैं, ये प्रकृति प्रदत्त नहीं होते, ये इनको भगवान ने नहीं बनाया, ठीक है, ये इन्हें हम बनाते हैं, हम मनुष्य बनाते हैं, ठीक है। तो देखिए खनिज अम्ल क्या होता है, खनिज अम्ल जो होते हैं ये प्रबल अम्ल होते हैं, और ये अगर प्रबल है तो ये हानिकारक है। ये जिससे पहले जो हमने प्रकृति प्रदत्त अम्ल देखे वो हानिकारक नहीं है, वो लाभदायक है शरीर के लिए। अगर आप प्रकृति खनिज अम्ल पी लेते हो, खत्म कहानी आपकी, है ना, छुट्टी। खनिज अम्ल प्रबल अम्ल होते हैं, ये खनिजों से तैयार किए जाते हैं, इसीलिए इनको क्या कहा जाता है, ये खनिजों से तैयार किए जाते हैं, इसीलिए इनको खनिज अम्ल कहते हैं, ठीक है। इन अम्लों का उपयोग सावधानी पूर्वक करना चाहिए, इन अम्लों को छूना या चखना भी नहीं चाहिए। कभी कभी देखा होगा सिर फिरे जो आशिक होते हैं एसिड फेंक देते हैं, इन लफंडरों को तो इतनी कुटाई होनी चाहिए, इनको फांसी दे देना चाहिए, ठीक है। तो ये अम्ल बहुत हानिकारक होते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा बॉडी पर टच होते ही वहां पर जल जाता है पूरा। तो ये कैसे अम्ल हैं, ये हैं हमारे खनिज अम्ल, जो कि बहुत ही हानिकारक होते हैं क्योंकि ये प्रबल अम्ल है, ठीक है। और इनको छूना भी नहीं चाहिए, उनको चखना भी नहीं चाहिए, ठीक है, चखना भी नहीं चाहिए। चखना मतलब अगर आप पी लेते हो तो आपके पेट के अंदर जाकर जहां जहां से जाएगा उसको वो जला देगा, सड़ा देगा, गला देगा पूरा, ठीक है। तो ये बहुत ही खतरनाक होते हैं, इन्हें छूना और चखना बिल्कुल नहीं चाहिए। खनिज अम्ल जो होते हैं औद्योगिक दृष्टि से बहुत उपयोगी होते हैं। जो बड़े बड़े औद्योगिक कारखाने होते हैं वहां पर इनका उपयोग किया जाता है डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स में, ठीक है। तो उनका उपयोग उधर होता है। तो यह घूम रहा है यार। उदाहरण जैसे हमारा है सल्फ्यूरिक अम्ल, ठीक है, हमारा क्या हो गया सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four, ये बहुत उपयोगी है। फिर आता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच सी एल, ये बहुत उपयोगी है। फिर हमारा आता है नाइट्रिक अम्ल एच एन ओ थ्री, फिर आता है फास्फोरिक अम्ल एच थ्री पी ओ फोर। इनके सूत्र भी याद करके रखो नॉर्मल नॉर्मल, क्योंकि इसके ऑब्जेक्टिव भी आ जाते हैं, इनके रिएक्शन भी आगे आएंगे, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी मैंने यहाँ रखे हैं, तभी ये एग्जाम के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट है। कभी कभी एग्जाम में आ जाता है कि फास्फोरिक अम्ल का रासायनिक सूत्र लिखिए, अगर आपने याद नहीं किया तो आप क्या कैसे लिखोगे, एक नंबर छूट जाएगा आपका। तो इनको याद भी कर लेना, सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four, hydrochloric अम्ल एच सी एल, नाइट्रिक अम्ल एच एन ओ थ्री, फास्फोरिक अम्ल एच थ्री पी ओ फोर, ठीक है, इस तरीके से।
आगे बात करेंगे, अब क्षारक की बात करेंगे, ठीक है। क्षारक को अंग्रेजी में कहते हैं बेस। ये क्या होता है? देखो जो क्षारक होते हैं ये स्वाद में तीखे होते हैं, कड़वे होते हैं। अगर आप टेस्ट कर रहे के देखना चाहते हो, ठीक है। अभी हम थोड़ी देर पहले पढ़ के आए कि अगर हमने बोला कि भैया जो खनिज होते हैं वो खतरनाक भी होते हैं ना, छूना नहीं चाहिए, चखना नहीं चाहिए, तो हम कैसे पता लगाएंगे कि ये अम्ल है, ये क्षारक है? तो उसके लिए क्या है, लिटमस पत्र है। लिटमस पत्र क्या करते हैं हम, लिटमस पत्र नीला वाला रखते हैं और अगर नीला लिटमस लाल हो जा रहा है तो समझ जाओ कि वो क्या है, अम्ल है। और अम्ल है तो वो हानिकारक हो सकता है, ध्यान रखिएगा। क्षारक जो होते हैं स्वाद में तीखे होते हैं और कड़वे होते हैं। उसके बाद क्षारकों का जो स्पर्श होता है वो चिकना होता है, साबुन जैसा, ऐसा चिपचिपा होता है, चिकनाहट होती है उसमें, क्षारकों में। और क्षारक में का एक गुण होता है, ये लाल को लिटमस को नीला कर देता है। अगर हम किसी चीज में लाल लिटमस रख रहे हैं और वो लाल को नीला बना दे रहा है तो समझ जाओ कि भाई यहाँ पर क्षारक है। और क्षार का जो पीएच होता है भाई, इसका पीएच सात से अधिक होता है। अगर किसी का पीएच सात से ज्यादा है तो वो समझ जाओ कि वहां वो क्षारक है। वो क्या है, क्षारक है, ठीक। क्षारक का गुण क्या होता है, स्वाद में तीखे होते हैं, कड़वे होते हैं। क्षारकों का जो स्पर्श होता है वो चिकना होता है, साबुन के जैसा। क्षारक लाल लिटमस को नीला कर देते हैं, ठीक है, लाल लिटमस को नीला कर देते हैं। जल में विलय होने पर ये हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं, OH नेगेटिव आयन देते हैं, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। अम्ल क्या देता है, H positive ion. क्षार क्या देते हैं, OH नेगेटिव आयन देते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। देखिए ये हमारा साबुन है, ठीक है, अगर इसके ऊपर मैं रख दूं लिटमस, ये लाल वाला मैंने लिटमस रख दिया इसके ऊपर, अब अगर लाल को क्या बना देगा, नीला बना देगा। ये देखिए नीला हो गया, हो गया नीला। तो अगर लाल लिटमस पत्र ये नीला हो जा रहा है, मैं फिर से दिखा रहा हूँ, ये लाल लिटमस मैंने साबुन पर रखा और ये इसको क्या बना दे रहा है, नीला बना दे रहा है, यानी कि ये साबुन क्या है, क्षारक है। ठीक हो गया। अब हम बात करेंगे परिभाषा के एग्जाम में कैसे लिखोगे। तो देखो जो जो चीज़ आपने पढ़ा है वो आप लिख सकते हो कि वो वस्तु जो स्वाद में कड़वे होते हैं, तीखे होते हैं, ठीक है, जो नीले लिटमस को लाल बना दे रहे हैं, ठीक है, जिनका पीएच मान सात से अधिक होता है, जो जल में विलय होने पर ओ एच नेगेटिव आयन देते हैं, वो हमारे क्या होते हैं, क्षारक होते हैं। सिंपल, जो चीज़ आपने पढ़ा सीखा वही आपको अपने शब्दों में लिख देना है।
समझना ज़्यादा ज़रूरी है, रटना नहीं। बच्चे क्या करते हैं, परिभाषाओं को, इन सब चीज़ों को रटते हैं, जो कि गलत है, रटना नहीं है। कितना रटोगे यार। तो यहाँ लिखेंगे हम, वे सभी यौगिक जो जल में विलय होने पर हाइड्रोक्साइड आयन उत्पन्न करते हैं क्षारक कहलाते हैं, जिनका स्वाद कड़वा होता है, ठीक है, ये भी लिख सकते हो, जो लाल लिटमस को नीला कर देते हैं वो हमारे क्षारक कहलाते हैं। उदाहरण के तौर पर सोडियम हाइड्रोक्साइड हो गया NaOH, potassium hydroxide हो गया KOH, calcium hydroxide हो गया CaOH का होल ट्वाइस, बेरियम हाइड्रोक्साइड हो गया BOH का होल ट्वाइस। ठीक है, ये कुछ उदाहरण है, चार मैंने लिखा है, कम से कम दो तीन तो आपको याद रखने ही रखने, और एग्जाम में जब आएगा उदाहरण दो तो देने ही देने हैं, परिभाषा जब आएगी तो। ठीक है, अब हम कुछ इंपॉर्टेंट नोट आपको बताएंगे। नोट क्या है, वे क्षारक जो जल में विलय हैं तथा जिनके अणु में हाइड्रोक्साइड आयन होते हैं क्षार कहलाते हैं। क्षारक और क्षार में अंतर है, ठीक है, क्या कहलाते हैं, क्षार कहलाते हैं। सभी क्षार जो होते हैं वो क्षारक होते हैं, किंतु सभी क्षारक क्षार नहीं होते। ठीक है, ये नोट याद कर लीजिए, इस पर एग्जाम में प्रश्न ऑब्जेक्टिव में आ सकता है। क्षार के उदाहरण में बताऊं, सोडियम हाइड्रोक्साइड हो गया, अभी मैंने बताया था, NaOH इसका सूत्र है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है, KOH इसका सूत्र है। सूचक, अगला टॉपिक है सूचक। सूचक क्या होता है, जो आपको सूचना देता है, जो किसी के बारे में आपको सूचना दे रहा है कि भैया ये चीज़ ये है, ये चीज़ ये है, तो वो आपके सूचक हो गए। तो सूचक क्या होता है, सूचक किसी दिए गए विलयन में अम्ल या क्षारक की उपस्थिति दर्शाते हैं। इनका रंग या गंध अम्लीय या क्षारीय माध्यम में बदल जाता है। क्या अभी जो लिटमस पत्र था वो भी एक सूचक है, क्योंकि हम बिना टच मतलब बिना खाए पिए उसको बता कर पा रहे कि अम्ल है या क्षारक है। तो लिटमस पत्र क्या है, सूचक है। तो सूचक क्या करता है, किसी दिए गए विलयन में अम्ल या क्षारक की उपस्थिति को दर्शाता है। इनका जो रंग होता है, इनका जो गंध होता है, अम्लीय और क्षारीय माध्यम में बदल जाता है। इसी को क्या कहा जाता है, सूचक कहा जाता है। सूचक के कई प्रकार हैं। उदाहरण के तौर पर ये जो लिटमस था, लिटमस पत्र, ये हमारा एक सूचक है। हल्दी एक सूचक है, प्याज का रस भी एक सूचक है, लौंग का तेल सूचक है, फिनोफ्थलीन एक सूचक है, मेथिल ऑरेंज एक सूचक है। ठीक है, ये सभी क्या है, हमारे सूचक हैं।
नेक्स्ट देखो, ये मैं आपको चित्र भी बना के दिखा रहा हूँ, ये लिटमस है, ये लौंग का तेल है, वो हमारा मेथिल ऑरेंज है, ठीक है। सूचक के क्या प्रकार हैं देखिए, सूचक का जो प्रकार है तीन प्रकार के हैं। एक तो प्राकृतिक सूचक है, सूचक है, एक कृत्रिम या संश्लेषित सूचक कहते हैं, और एक होता है गंधी सूचक। क्या है देखो, प्राकृतिक सूचक क्या होता है, पौधे एवं प्रकृति से प्राप्त होते हैं, ठीक है। उदाहरण के लिए जो लिटमस है, ये जो हल्दी है, ये हमारे प्रकृति में पाए जाते हैं, भगवान ने दिया है, ठीक है। तो ये हमारे प्राकृतिक सूचक है। संश्लेषित सूचक क्या होते हैं, जिनका निर्माण रसायनों के द्वारा किया जाता है, केमिकल्स के द्वारा किया जाता है, उन्हें हम कृत्रिम सूचक कहते हैं। उदाहरण के तौर पे फिनोफ्थलीन हो गया, मेथिल ऑरेंज हो गया, ये जो हमारे हैं ये हमारे कृत्रिम सूचक हैं, संश्लेषित सूचक है, केमिकल्स से बनाए जाते हैं, ठीक है। और गंधीय सूचक क्या है, जिनकी गंध अम्लीय या क्षारीय माध्यम में बदल जाती है, जिनकी जो गंध होती है ना अम्लीय और क्षारीय माध्यम में बदल जाती है, वो हमारे गंधीय सूचक होते हैं। जैसे कि प्याज का रस हो गया, लौंग का तेल हो गया, ये अम्लीय माध्यम में कुछ अलग प्रकार का गंध देंगे और क्षारीय माध्यम में कुछ अलग प्रकार का गंध देंगे। अब हम बात करेंगे अम्लों और क्षारकों की प्रबलता के बारे में, ठीक है। तो मैंने बोला था ना, दुर्बल अम्ल होता है, प्रबल अम्ल होता है, दुर्बल क्षार होता है, प्रबल प्रबल क्षार होते हैं, उसके बारे में हम देखेंगे। किसी भी अम्ल या क्षारक, अम्ल में क्या होता है भाई, H पॉजिटिव आयन, क्षार में क्या होता है, OH नेगेटिव आयन। तो किसी क्षारक या अम्ल की प्रबलता उसके द्वारा उत्पन्न H पॉजिटिव आयन और OH नेगेटिव आयनों पर निर्भर करती है, उनकी सांद्रता पर निर्भर करती है, ठीक है। इन पर निर्भर करती है। अगर आयन है तो H पॉजिटिव आयन पर निर्भर करेगी, अगर क्षार है तो OH नेगेटिव आयन पर निर्भर करेगी, उनकी सांद्रता पर निर्भर करेगी, ठीक है। अगला टॉपिक है सार्वभौमिक सूचक, सार्वत्रिक सूचक क्या होते हैं। देखो, यह अनेक सूचकों का मिश्रण होता है। यह सूचक किसी विलयन में हाइड्रोजन आयन की विभिन्न सांद्रता को विभिन्न रंगों में प्रदर्शित करते हैं, जो है पीएच, ठीक है, जो है पीएच पैमाना। पीएच पैमाने को हम क्या कहते हैं, सार्वत्रिक सूचक कहते हैं। देखिए, पीएच पैमाना अलग अलग रंग में होगा। पीएच पैमाना जो होता है जीरो से लेकर चौदह तक होता है। देखो, जीरो पे इसका कलर बिल्कुल डार्क है, एक पे थोड़ा सा ऑरेंज कलर हो गया, दो पे थोड़ा पीला हो गया, तीन पे थोड़ा हल्का और पीला हो गया, और चौथे पे थोड़ा सा ग्रीन हो गया, पांचवें पे और ग्रीन हो गया, छठे पे और ग्रीन हो गया, सातवें पे बहुत ज़्यादा ग्रीन हो गया, आठवें पे थोड़ा ग्रीनपन कम हो गया, नौवें में थोड़ा ग्रीनपन और कम हो गया, दसवें में कुछ और हो गया, ग्यारह पे कुछ और, बारह में, तेरह में, चौदह में। तो ये देखो हर पीएच मान पर इनका कलर कुछ डिफरेंट डिफरेंट है। और ये जो है एक सार्वत्रिक सूचक होता है, इसे पीएच स्केल कहा जाता है। ये स्केल क्या करता है, ये पीएच स्केल है, आप विलन में रखोगे, अगर कोई कलर आपको दिख रहा है तो समझ जाओगे कि जैसे सपोज करो ये कलर दिख रहा है, ये वाला कलर, तो सोचो कि इसका पीएच तीन है। अगर पीएच तीन है यानी कि वो अम्ल है। देखो H पॉजिटिव आयन जितना कम होगा, जितना कम होगा जो अम्ल है वो उतना प्रबल होगा, अम्ल हमारा उतना ही प्रबल अम्ल, अम्ल होगा। सपोज करो हमारे पास एक का पीएच दो है और एक का पीएच पाँच है, ये ए है ये बी है, तो कौन ज़्यादा ताकतवर होगा? अम्ल जिसका कम होगा, ये ज़्यादा ताकतवर है, ठीक है। तो अम्ल में क्या होता है, जिसका पीएच मान जितना कम होगा वो उतना ज़्यादा प्रबल होगा, वो ज़्यादा उतना स्ट्रांग होगा, ठीक है। तो अम्ल का जो पीएच मान होता है वो सात से कम होता है, सात से कम एसिडिक यानी कि अम्लीय। और अगर सात है, एग्जैक्टली सात आ रहा है तो उदासीन होता है। उदासीन कौन होता है? पानी। पानी का जो टेस्ट है ना तो खट्टा है ना मीठा है ना कड़वा है, सिंपल टेस्टलेस है, यानी कि वो टेस्टलेस है, यानी कि वो साफ पानी है। अगर पानी में कोई भी किसी भी प्रकार का टेस्ट आ रहा है तो समझ लो कि उसमें गंदगी कुछ ना कुछ है, तभी उसको टेस्ट कुछ आ रहा है। पानी का कोई टेस्ट नहीं होता शुद्ध पानी का। और पानी का जो पीएच मान होता है, शुद्ध जल का पीएच मान सात होता है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में एग्जाम में आ जाता है एक नंबर में, कितना होता है? सात होता है। और क्षार का जो पीएच मान होता है वो सात से लेकर सात से ज्यादा और चौदह या चौदह से कम होता है। क्षार में क्या होता है, जितना पीएच मान ज्यादा होगा उतना उसका प्रबलता ज्यादा होगा, ठीक है। क्षार में क्या होता है, पीएच जितना ज्यादा होगा, जितना ज्यादा होगा पीएच जितना ज्यादा होगा उतना वह प्रबल होगा, उतना वह प्रबल होगा, ये लिख दोगे। अगर मैंने यहाँ सपोज करो एक का लिख दिया पीएच मान, हाँ कितना लिख दिया, एक का पीएच मान मैंने लिख दिया, गलत लिख रहा हूँ, मैंने एक का पीएच मान लिख दिया आठ और एक का लिख दिया बारह, ये ए है और ये बी है, तो कौन ज़्यादा प्रबल होगा? जिसका ज़्यादा होगा क्षार में, ठीक है। क्षार में जितना ज़्यादा होगा वो उतना प्रबल होता है, अम्ल में जितना कम होगा उतना प्रबल होता है, ठीक है। आ गई बात समझ में। पीएच स्केल जो मैंने अभी आपको बताया, पीएच स्केल क्या होता है? पीएच स्केल एक ऐसा स्केल होता है जिसके द्वारा हम हाइड्रोजन आयन की सांद्रता ज्ञात करते हैं किसी भी विलयन की, ठीक है। सात पे हमारा क्या होता है? उदासीन होता है। सात से कम है तो अम्लीय होगा, सात से अधिक है तो ये क्षारीय होगा। इसे हम क्या कहते हैं? पीएच स्केल कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं बच्चों? पीएच स्केल कहते हैं। देखो अगर पीएच का मान सात है तो वो विलयन कैसा है? उदासीन है। अगर पीएच का मान सात से कम है तो वो अम्लीय होगा, पीएच का मान सात से अधिक है तो वो क्षारीय होगा, ठीक। अब अम्ल व क्षारों के रासायनिक गुण क्या है वो देख लेते हैं। देखो अम्ल और क्षार अगर धातु के साथ अभिक्रिया करें तो क्या होता है? देखो एक तरफ मैंने अम्ल लिखा है, एक तरफ मैंने क्षार लिखा है, क्या होगा? देखो अगर अम्ल धातु के साथ अभिक्रिया करता है, ये जो अम्ल है ये धातु के साथ अभिक्रिया करेगा तो लवण बनाएगा और हाइड्रोजन गैस को मुक्त करेगा। अम्ल हमेशा धातु के साथ अभिक्रिया करके लवण बनाती है और हाइड्रोजन गैस निकालती है। एग्जाम में आ जाता है एक नंबर में कि जब अम्ल धातु के साथ अभिक्रिया करती है तो कौन सा गैस निकलता है? हाइड्रोजन गैस। क्या निर्माण करता है? लवण, धातु लवण। जैसे ये हमारा अम्ल है, मैंने ले लिया H two S O four और ये मेरा अम्ल धातु है जेड एन, तो ये लवण क्या बनाएगा? जिंक सल्फेट बनाएगा और क्या निकालेगा? हाइड्रोजन गैस निकालेगा। और उस तरफ देखिए लवण क्या करता है? लवण भी वही काम करता है, मतलब क्षारक, लवण बोल रहा हूँ, क्षारक क्या करता है? क्षारक धातु के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाता है? लवण बनाता है और हाइड्रोजन गैस को मुक्त करता है। ये भी वही काम करता है, चाहे अम्ल की बात करो या क्षारक, दोनों धातु के साथ अभिक्रिया करके लवण बनाते हैं और हाइड्रोजन गैस को मुक्त करते हैं। देख सकते हैं ये मैंने लिया है लवण, सॉरी क्षारक, ये हमारा क्या है? क्षारक। सोडियम हाइड्रोक्साइड लिया मैंने, उस पर मिला दिया मैंने जिंक धातु, तो मेरा क्या बन गया? Sodium zincate N A Z N O two, और मेरा हाइड्रोजन गैस मुक्त हो गया, निकल गया बाहर। ठीक है, लिख लिया आपने। हाइड्रोजन गैस का परीक्षण कैसे करोगे आप?
ये टेस्ट एग्जाम में आ जाता है, हाइड्रोजन गैस का परीक्षण, और इस पर आपके प्रैक्टिकल भी बना सकते हो, इस एक्सपेरिमेंट को प्रैक्टिकल में बना सकते हो। जो वाया होता है ना, सिंपल से यहाँ बना सकते हो। क्या होता है देखो, हाइड्रोजन गैस निहित परखनली के पास आप हाइड्रोजन गैस निकल रही कैसे पता लगाओगे? हाइड्रोजन गैस निहित परखनली के पास जब जलती हुई मोमबत्ती लाई जाती है, देखो यहाँ से ना ये परखनली है, ये यहाँ से सपोज हाइड्रोजन गैस निकल रही है, हमें पता नहीं है कि हाइड्रोजन गैस है, और हमने यहाँ पर जलती हुई मोमबत्ती लेके आए हैं, तो जब जब ये गैस जाएगी इसके पास तो क्या होगा, हाइड्रोजन गैस पॉपअप की ध्वनि करते हुए जाती है, चट चट की आवाज़ करेगी, है ना, ये चट चट की आवाज़ करेगी यहाँ पर ज्वाला में। तो जब चट चट की आवाज़ कर रही है तो समझ जाओ कि यहाँ पर कौन सा गैस है, हाइड्रोजन गैस है। तो इस टेस्ट को हाइड्रोजन की उपस्थिति दर्शाने के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक है। ये चित्र बना के आप दिखा सकते हो। ये हमारा क्या है, ये स्टैंड है, ये हमारी परखनली है, यहाँ से जो गैस निकल रही है यहाँ से आ रही है, ये ऊपर जा रहा है गैस, और यहाँ पर हमने मोमबत्ती जला दिया, गैस आके इसमें आग में टकराएगी और फटफट की आवाज़ निकलेगी, चट चट की आवाज़ निकलेगी। कह रहे हैं अगला जो है धातु ऑक्साइड अधात्विक ऑक्साइड के साथ क्या अभिक्रिया करता है। तो एक तरफ लिख दिया मैंने धातु ऑक्साइड, अम्ल जब धातु ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करते हैं, और दूसरी तरफ लिख दिया मैंने क्षारक जब अधात्विक ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करता है तो क्या होता है। तो देखो जब अम्ल है ना, हमारा ये जो अम्ल है धातु ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करता है तो लवण बनाएगा और क्या बनाएगा, जल बनाएगा। उदाहरण जरूर देना है। ये मैंने अम्ल लिया, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लिया, और ये मैंने धातु ऑक्साइड ले लिया, कॉपर ऑक्साइड। तो यहाँ पर मेरा लवण बन गया सी you C L two और मेरा जल बन गया एच टू ओ, ठीक। उसके बाद क्षारक क्या करता है, ये भी वही बनाते हैं। क्षारक क्या करते हैं, लवण और जल बनाते हैं। ये हमारा क्षार है और ये मेरा अधात्विक ऑक्साइड है, तो ये मिलके क्या बनाएंगे, लवण बनाएंगे और क्या बनाएंगे, जल बनाएंगे। उदाहरण, ये मेरा क्षार है सोडियम हाइड्रोक्साइड और ये मेरा अधात्विक ऑक्साइड है कार्बन डाइऑक्साइड। इसके साथ ये अभिक्रिया करके क्या बनाएगा, सोडियम कार्बोनेट बनाएगा N A two C O three, और क्या बनाएगा, पानी बनाएगा। तो ये इसका उदाहरण है। सिंपल हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब धातु कार्बोनेट और धातु बाइकार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करके कैसा बनाते हैं, तो एक तरफ ये अम्ल लिख दिया, एक तरफ मैंने क्षार लिख दिया, ठीक है। देखो अम्ल जब धातु कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करेगा तो क्या बनाएगा, इधर अम्ल है हमारा, इधर धातु कार्बोनेट है, तो लवण बनाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड बनाएगा और जल बनाएगा।
ठीक, क्या बनाएगा? लवण, उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड निकालेगा और बनाएगा जल। ये हमेशा याद रखिए। तो उदाहरण दे दें, ये मेरा अम्ल है HCl और ये मेरा धातु कार्बोनेट एन सोडियम कार्बोनेट है Na2CO3, क्या बना रहा है? NaCl, ठीक है, सोडियम क्लोराइड, और उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड बनाया और उसके बाद पानी बनाया। यह है जब अम्ल धातु कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करता है तो। नेक्स्ट, अगर अम्ल धातु बाइकार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करे तो क्या बनाएगा? अम्ल जब धातु बाइकार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करेगा तब भी वो वही बनाएगा, लवण बनाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड बनाएगा और जल बनाएगा। उदाहरण, ये मेरा HCl है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, और ये मेरा धातु बाइकार्बोनेट है Na2CO3, तो ये NaCl बनाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड बनाएगा और पानी बनाएगा। अब नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट जो है देखो बच्चों, क्षारक जो होता है ना, क्षारक धातु कार्बोनेट और धातु बाइकार्बोनेट के साथ कोई अभिक्रिया नहीं करता। क्षारक भाई अभिक्रिया करता ही नहीं है तो क्या बनाएगा वो, है ना। जब तुम्हारे साथ किसी का साथ कोई संबंध नहीं है तो तुम्हारे क्या बनेगा, कोई रिश्ता बनेगा ही नहीं, है ना। तो वही इसका है, क्षारक धातु कार्बोनेट के साथ और धातु बाइकार्बोनेट के साथ कोई भी अभिक्रिया नहीं करता है। ठीक, अगला है कार्बन डाइऑक्साइड परीक्षण। इससे पहले हमने एक परीक्षण देखा था हाइड्रोजन का परीक्षण, अब हम देखेंगे कार्बन डाइऑक्साइड का परीक्षण। तो क्या होता है इस परीक्षण में, देखो कार्बन डाइऑक्साइड को, कार्बन डाइऑक्साइड को चूने के पानी में प्रवाहित करने पर कैल्शियम कार्बोनेट का निर्माण होता है और पानी दूधिया हो जाता है। देखो कार्बन डाइऑक्साइड अगर हमारे पास चूने का पानी है, चूने का पानी का मतलब सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, उस पर मैंने क्या मिला दिया, कार्बन डाइऑक्साइड मिला दिया, तो पानी क्या बना देगा ये, ये बनाएगा कैल्शियम कार्बोनेट, और पानी का जो कलर है ना वो हो जाएगा पूरा दूधिया, सफ़ेद सफ़ेद हो जाएगा। अगर ऐसा हो रहा है तो समझ लो कि भैया इसमें कार्बन डाइऑक्साइड है, इससे इससे पता लग जाएगा। रिएक्शन कुछ इस प्रकार होती है। ये मेरे पास क्या है, ये मेरे यहाँ है चूने का पानी जो कि ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, इसमें मैंने क्या मिला दिया, कार्बन डाइऑक्साइड मिला दिया, क्या बन गया कैल्शियम कार्बोनेट, और मेरा जल बन गया अलग। देखिए ये इसका टेस्ट का एग्जाम्पल है, ठीक है। देखिए ये क्या है, ये हमारा एक स्टैंड है, ठीक है, ये हमारी परख नली है, इस पे हमने हमारा ये क्या है सोडियम कार्बोनेट है और ये हमारा परख नली हो गया, ठीक। और फिर यहाँ पर देखो ये क्या है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का विलयन है, ओके। इसमें क्या किया हमने, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के विलयन में हमने कार्बन डाइऑक्साइड मिलाया, तो ये पानी का जो कलर है वो दूधिया हो जाएगा, सफ़ेद सफ़ेद हो जाएगा, ठीक है। और सफ़ेद सफ़ेद जैसे ही हो जाए समझ जाओगे कि भैया कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति है, तभी ऐसा हुआ है कि तभी सफ़ेद हुआ है, अन्यथा नहीं होता।
अधिक मात्रा में अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड उसमें प्रवाहित कर दे तो क्या होगा? देखो अगर हम ज़्यादा मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित कर दें, देखो सी ए सी ओ थ्री के विलयन में कार्बन डाइऑक्साइड अधिक मात्रा में प्रवाहित करने पर जल की उपस्थिति में घुलनशील व पारदर्शी पदार्थ का निर्माण होता है, जिस कारण संपूर्ण विलयन पारदर्शी बन जाता है। अगर हम ज़्यादा मात्रा में मिलाएंगे तो वो जो दूधिया कलर दिख रहा है ना, वो और ज़्यादा पारदर्शी हो जाएगा और ज़्यादा ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, जिसपे आप आर पार भी देख सकते हो। अगर हम ज़्यादा मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड मिला देंगे तो ये होगा। ठीक है, जैसे ये है सी ए सी ओ थ्री है, एच टू है, उसमें हमने ज़्यादा मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड मिला दिया तो पारदर्शी विलयन बन जाएगा C A H C O three का ट्वाइस। ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट एक विलयन बन जाएगा जिसके तुम आर पार देख पाओगे। अगला है जलीय विलयन में अम्ल और क्षारक का व्यवहार। एक तरफ मैंने अम्ल रखा है, एक तरफ मैंने क्षारक रखा है। ठीक, देखिए जल की उपस्थिति में अम्ल H पॉजिटिव आयन उत्पन्न करते हैं। ये मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था कि जलीय विलयन में अम्ल H पॉजिटिव आयन देता है, तभी वो अम्ल है। H positive ion H three O positive ion के रूप में पाए जाते हैं। ठीक है, उसके बाद उदाहरण आप दे सकते हो, ये ये मेरा अम्ल है, ये मेरा पानी है, मिला दिया तो H three positive, H three O positive आ जाएगा और सी एल नेगेटिव आ जाएगा। जबकि क्षारक में क्या होता है, क्षारक जल की उपस्थिति में ओ एच नेगेटिव आयन बनाते हैं। जैसे ये एन एन ओ एच है, सोडियम हाइड्रोक्साइड है, जल की उपस्थिति में क्या बनाएगा, N A positive O H negative ion. तनुकरण क्या है, सांद्रीकरण क्या है, ठीक है, इस पर एग्जाम में क्वेश्चन भी आ जाता है ऑब्जेक्टिव में, और इस साल आया भी था। देखो अम्ल या क्षार में जल मिलाने पर आयन की सांद्रता में प्रति इकाई आयतन में कुछ कमी आ जाती है, और इसी को हम क्या कहते हैं, तनुकरण, डाइल्यूशन कहते हैं अंग्रेजी में। ठीक है, जब अम्ल या क्षार में हम पानी मिलाते हैं, ठीक है, तो उसके आयन की सांद्रता में प्रति इकाई कुछ कमी आ जाती है, और इसी कमी को हम क्या कहते हैं, तनुकरण कहते हैं। देखो ये एग्जाम में आ जाता है, जल के साथ अम्ल व क्षारक मिलाते समय हमें सावधानी क्या बरतनी चाहिए। देखो हमेशा अम्ल व क्षारक को जल में धीरे धीरे मिलाना चाहिए, जल में मिलाना चाहिए अम्ल व क्षारक एकदम धीरे धीरे, पास से, ये नहीं कि फट से उड़ेल दिया, ऐसा नहीं, आराम से करते हैं, ऐसा नली को टेढ़ा पकड़ते हैं और आराम आराम से डालते हैं ताकि वो आराम से जाए। ऐसे जल जल्द से जा रहोगे फट से रिएक्शन होगा, फट भी सकता है, कोई दुर्घटना भी घट सकती है।
यह प्रति, यह प्रक्रिया बहुत ऊष्माक्षेपी होता है, क्योंकि जब आप ऐसा करोगे ना बहुत ज़्यादा हीट निकलती है, बहुत ज़्यादा ऊष्मा निकलती है। इसलिए कांच का पात्र लगातार हिलाते भी रहना चाहिए, मतलब ठंडा भी करते रहो। देखा होगा ना आपने, ऐसे हिलाते रहते हैं, क्यों? क्योंकि उसके टेम्परेचर को मेंटेन बनाए रखने के लिए। नहीं तो अगर नहीं हिलाओगे तो फट भी सकता है परखनली। अम्ल को जल में मिलाना चाहिए, ना कि जल को अम्ल में। अगर जल को तुम अम्ल में मिला दोगे तो विस्फोट हो जाएगा, बहुत ज़्यादा तीव्र गति से रिएक्शन होगा और ऊष्मा बहुत मात्रा में निकलती है। लवण, अभी तक हमने अम्ल पढ़ा, हमने क्षारक पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे लवण के बारे में। लवण क्या होता है? देखो, जब हम अम्ल को और क्षारक को मिलाते हैं तो लवण का निर्माण होता है और जल का निर्माण होता है। इस अभिक्रिया को हम उदासीनीकरण अभिक्रिया भी कहते हैं और एग्जाम में आता है उदासीनीकरण अभिक्रिया किसे कहते हैं, समझाइए। ठीक है, तो क्या होता है लवण, क्या होता है? अम्ल तथा क्षारक के बीच उदासीनीकरण अभिक्रिया के उत्पाद को हम लवण कहते हैं। देखो, ये हमारा अम्ल है, ये हमारा क्षार है, ये दोनों अभिक्रिया करके क्या बनाएंगे? लवण बनाएंगे। और किसका निर्माण करेंगे? जल का निर्माण करेंगे। इस अभिक्रिया को हम क्या कहते हैं? उदासीनीकरण अभिक्रिया भी कहते हैं। एग्जाम में आता है बार बार, उदासीनीकरण अभिक्रिया किसे कहते हैं। तो उदाहरण के तौर पर देखिए, ये मैंने ले लिया अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, और ये मैंने ले लिया सोडियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है, ये मेरा अम्ल है और ये मेरा क्षार है। ठीक है, क्षारक है, क्या बना देगा? लवण। और ये मेरा क्या है? पानी, जल। ठीक है, उदाहरण सिंपल सा है, याद कर लेना, एग्जाम में आता ही आता है हर साल कि उदासीनीकरण अभिक्रिया किसे कहते हैं या लवण किसे कहते हैं, दोनों की चीजों में ये देना ही पड़ेगा आपको। लवणों का पीएच मान कितना होता है? तो देखो, प्रबल अम्ल एवं प्रबल क्षारक के लवण के पीएच का जो मान होता है वो सात होता है और ये उदासीन होते हैं। अगर हम प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार को मिलाएंगे तो जो लवण बनेगा उसका पीएच मान एग्जैक्टली सेवन होगा और वो उदासीन होगा। वो क्या होगा? उदासीन होगा। अगर हम प्रबल अम्ल लें और दुर्बल क्षारक लें तो इसका पीएच मान सात से कम होता है, क्योंकि क्षारक क्या है? दुर्बल है, तो स्ट्रांग कौन होगा? प्रबल अम्ल। अम्ल की प्रबलता ज़्यादा है तो सात से कम होगा, क्योंकि ये ज़्यादा ताकतवर है ना, तो ताकतवर कौन है? अम्ल। अम्ल का पीएच मान क्या होता है? सात से कम होता है। इससे आप याद रख सकते हो इस टेक्निक से। अगर प्रबल क्षारक है और दुर्बल अम्ल है, प्रबल कौन है? क्षारक। क्षारक का पीएच मान सात से ज़्यादा होता है, तो जो लवण बनेगा उसका पीएच मान सात से अधिक होता है, और ये पीएच मान क्षारकीय होते हैं, और जिसका पीएच मान सात से कम होगा वो अम्लीय होगा।
ठीक है, इसे आप कॉपी में लिख लीजिए, इस पर बेस्ड आपके एग्जाम में ऑब्जेक्टिव प्रश्न बन सकते हैं। अब हम बात करेंगे एग्जाम में, देखो प्लास्टर ऑफ पेरिस, साधारण नमक, विरंजक चूर्ण, इनके बारे में आता है, इनको बनाने की विधि, इनका भौतिक गुण, इनका दैनिक जीवन में उपयोग, ऐसे प्रश्न एग्जाम में आते ही आते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे साधारण नमक हमारे दैनिक जीवन के कई पदार्थों में आता है, जैसे कि sodium hydroxide, baking soda, washing soda, विरंजक चूर्ण, प्लास्टर ऑफ पेरिस। ठीक है, ये कच्चे पदार्थ हैं और इनका उपयोग हमारे जीवन दैनिक जीवन में भरा पड़ा है और यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में आते ही आते हैं, हर बार आते हैं, फिक्स है। अब इनके बारे में हम अच्छे से पढ़ेंगे, सीखेंगे। सबसे पहले बात करेंगे सोडियम हाइड्रोक्साइड। ये क्या होता है? देखो, सोडियम हाइड्रोक्साइड सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन से विद्युत प्रवाहित करने पर यह वियोजित होकर सोडियम हाइड्रोक्साइड उत्पन्न करता है। ये बनाने की विधि हुई। इस प्रक्रिया को क्लोर क्षार प्रक्रिया भी कहते हैं। क्या कहते हैं? क्लोर क्षार प्रक्रिया, क्योंकि इसमें निर्मित उत्पाद क्लोरीन जिसे क्लोर एवं सोडियम हाइड्रोक्साइड जिसे क्षार होते हैं, इसीलिए इसको क्लोर क्षार अभिक्रिया भी कहते हैं। ये हमारा क्या है? लवण है, ठीक है, NaCl, उसमें हमने क्या मिला? पानी मिलाया, हमारा क्या बन गया? सोडियम हाइड्रोक्साइड बन गया, क्लोरीन बन गया और हाइड्रोजन बन गया। तो ये हमारी जो अभिक्रिया है, इस पे हमें क्लोरीन भी मिला, इस पे हमें क्षार भी मिला। तो ये अभिक्रिया का किसका उदाहरण है? क्लोर क्षार अभिक्रिया का उदाहरण है। एग्जाम में आ भी जाता है क्लोर क्षार अभिक्रिया। ठीक है, ये पूरा सिस्टम है। तो देखो इसमें क्या होता है, क्लोरीन गैस एनोड पर मुक्त होती है। जो क्लोरीन गैस होती है ना, ये हमारी जो क्लोरीन गैस है ये एनोड पर मुक्त होती है, एनोड पॉजिटिव, और कैथोड क्या होता है? नेगेटिव। और हाइड्रोजन गैस कैथोड पर निकलती है यहाँ से, ठीक है, यहाँ से हमारी हाइड्रोजन गैस निकलती है कैथोड से। अब इसका उपयोग क्या है? देखो जो इसका उपयोग है, सबसे पहला जो उपयोग है धातुओं से ग्रीस हटाने में। जो धातु होते हैं उनमें जो ग्रीस जम जाता है ना, उसको हटाने में इसका उपयोग किया जाता है। साबुन तथा अवमार्जक बनाने में, साबुन के बनाने में इसका उपयोग होता है। उसके बाद कागज बनाने में इसका उपयोग होता है, ये देख रहे हो, कागज बनाने में इसका उपयोग होता है। फाइबर बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है। तो ये सारे उपयोग हैं, उपयोग एग्जाम में आ जाते हैं। नंबर टू, अब हम बात करेंगे विरंजक चूर्ण के बारे में। विरंजक चूर्ण को ब्लीचिंग पाउडर भी कहा जाता है और इसका जो सूत्र होता है वो होता है C A O C L two. Exam में एक नंबर में आ जाता है। ठीक है, विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र लिखिए एक नंबर में, क्या है वो? C A O C L two.
तो देखो कैसे बनाया जाता है। सोडियम क्लोराइड के विद्युत अपघटन से प्राप्त क्लोरीन गैस का उपयोग विरंजक चूर्ण के उत्पाद के रूप में किया जाता है। शुष्क बुझा हुआ चूना पर क्लोरीन की क्रिया से विरंजक चूर्ण का निर्माण होता है। ये बनाने की विधि है। अगर हमारे पास शुष्क बुझा हुआ चूना है, सी ओ एच का होल ट्वाइस, इसे हम शुष्क बुझा हुआ चूना कहते हैं, और उसमें हम क्लोरीन मिला दें तो क्या बन जाएगा? विरंजक चूर्ण बन जाएगा। जैसे देखिए ऐसे होगा। ये हमारा क्या शुष्क बुझा हुआ चूना है, इस पर हमने क्या मिला दिया? क्लोरीन मिला दिया, तो ये हमारा क्या बन जाएगा? विरंजक चूर्ण और थोड़ा सा पानी बन जाएगा। तो बनाने की विधि एग्जाम में आ सकता है, लिख लीजिएगा आराम से। अब देखिए इसका उपयोग क्या है। सबसे पहले देख रहे हो ये बच्चा पानी पी रहा है, ठीक है, ये कपड़े सूख रहे हैं, तो इसका उपयोग क्या है? फिल्टर करने में, पानी को फिल्टर करने में इसका उपयोग किया जाता है। देखो वस्त्र उद्योग में सूती एवं लिनन के विरंजक के लिए, कपड़े धोने में, लॉन्ड्री में साफ कपड़ों के विरंजन के लिए, कागज की फैक्ट्री में लकड़ी के मज्जा के विरंजन के लिए, कई रासायनिक उद्योग में एक उपचायक के रूप में होता है, पीने वाले जल को जीवाणुओं से मुक्त करने के लिए भी होता है। ठीक है, जो टंकी का पानी आप पीते हो उसमें विरंजक चूर्ण मिलाया जाता है ताकि जो पानी आप पी रहे हो उसमें कोई जीवाणु ना रह जाए, जीवाणुनाशक होता है आपका विरंजक चूर्ण। नेक्स्ट है आपका बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा को हम कहते हैं, रासायनिक नाम क्या है इसका? सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, और इसका रासायनिक सूत्र होता है N A H C O three. क्या होता है? N A H C O three. देखो इसको बनाने में सोडियम क्लोराइड का उपयोग एक मूल पदार्थ के रूप में किया जाता है और यह एक दुर्बल असंक्षारक है। कैसे होता है? हमें क्या लेना होता है? हमें लेना होता है सोडियम क्लोराइड, उस पर मिलाना होता है थोड़ा सा पानी, उस पर मिलाना होता है थोड़ा सा कार्बन डाइऑक्साइड और उस पर थोड़ा सा मिलाना होता है अमोनिया एन एच थ्री। तो हमारा क्या बन जाता है? एन एच फोर सी एल बन जाता है और हमारा सोडियम बाइकार्बोनेट बन जाता है। ठीक है, बेकिंग सोडा बन जाता है, N H C O three बन जाता है। तो ये बनाने की विधि है। जब हम सोडियम क्लोराइड में पानी, कार्बन डाइऑक्साइड और अमोनिया मिलाते हैं तो हमें सोडियम कार्ब सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट मिलता है, बेकिंग सोडा मिलता है। ये बनाने की विधि है। देखो खाना पकाते समय गर्म करने पर क्या होता है, अगर आप आपका आपके पास जो बेकिंग सोडा है, ठीक है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है, अगर इसको आप गर्म करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा? सोडियम कार्बोनेट मिल जाएगा, N A two C O three मिल जाएगा, पानी अलग हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड अलग हो जाएगा। तो हम सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट से सोडियम कार्बोनेट बना सकते हैं, बस उसको गर्म कर दो।
ठीक, आगे बढ़ते हैं। इसका उपयोग क्या है? इसका उपयोग है खाने को शीघ्रता से पकाने के लिए। तो जितने भी बेकरी में जो सामान बनते हैं उसमें यह उनका उनका तो सीक्रेट मसाला है वही बेकिंग सोडा। ठीक है, बेकरी में खाने को फटाफट बना देता है। यह एक एंटासिड का काम भी करता है। जब भी पेट में आपका अम्लता बढ़ जाती है तो आप जो चीज़ लेते हो, जो गोली लेते हो या इनो वगैरह लेते हो, वो क्या होता है? एंटासिड होता है। ठीक है, तो एंटासिड का काम करता है। रसोई घर में स्वादिष्ट खस्ता पकौड़े बनाने में, ठीक है, पकौड़े वगैरह में बनाते हो तो ये डाला जाता है। बेकिंग पाउडर बनाने के लिए बेकिंग सोडा में टार्टरिक अम्ल मिला दो तो बेकिंग पाउडर बन जाता है। अग्निशामक के इस्तेमाल में, ठीक है, ये होता है। ये देख रहे हैं एंटासिड, ये एंटासिड क्या है? पकौड़े बनाने में होता है इसका उपयोग। ठीक है, एंटासिड पेट में जब दर्द होता है, पेट की एसिडिटी बढ़ जाती है, तो एंटासिड में भी यही होता है, बेकिंग सोडा। अब होता है धोने का सोडा। धोने का सोडा में क्या होता है? सोडियम कार्बोनेट में पानी के दस मोल होते हैं बस, N A two C O three dot ten H two O, यानी कि धोने का सोडा, कपड़े धोने में जो सोडा लगता है ना, वो है ये धोने का soda, sodium hydrogen carbonate, sorry sodium carbonate, उसके साथ पानी के दस मोल होते हैं। देखिए, बेकिंग सोडा को गर्म करने पर सोडियम कार्बोनेट प्राप्त किया जा सकता है और सोडियम कार्बोनेट को पुनः क्रिस्टलीकरण से धोने का सोडा बनाया, सोडा प्राप्त होता है। देखो हमारे पास N A H C O three होती है, उसको हम गर्म करते हैं तो N A two C O three मिल जाता है, और N A two C O three में जैसे थोड़ा पानी मिला दो या क्रिस्टलीकरण कर दोगे तो फिर से आपको क्या मिल जाएगा? बेकिंग सोडा से धोने का सोडा मिल जाएगा। देखो ये हमारा सोडियम कार्बोनेट है, N A two C O three है, इसमें मैंने पानी मिला दिया तो क्या बन गया? पानी मिलाना मतलब क्रिस्टलीकरण करना, ये बन गया धोने का सोडा। उपयोग क्या है इसका? इसका जो उपयोग है कांच, साबुन एवं कागज उद्योग में, ठीक है, कांच के उद्योग में, ठीक है, बोरेक्स के उत्पादन में होता है, घरों में साफ सफाई करने के लिए जो हम टाइल वगैरह साफ करते हैं, फर्श सफाई करते हैं, उनमें होता है। जल की स्थायी कठोरता को हटाने के लिए, देखो जो धोबी लोग होते हैं वो कपड़े धोते हैं नदी में, नाले में, तो वहाँ के जो पानी होता है वो होता है बहुत कठोर होता है, तो वहाँ पर वो लोग धोने का सोडे का उपयोग करते हैं और वो क्या करता है, जल की कठोरता को दूर कर देता है और कपड़े फिर आसानी से साफ होने लगते हैं। अगला आता है प्लास्टर ऑफ पेरिस। ठीक है, प्लास्टर ऑफ पेरिस बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। ठीक है, कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट कहते हैं इसको, रासायनिक नाम इसका क्या है? Calcium sulphate hemihydrate. इसका जो अणुसूत्र होता है वो होता है C A S O four half H two O. ठीक है, और जिप्सम का क्या होता है? C S O four dot two H two O.
तो देखो क्या होता है, जिप्सम को 373 केल्विन ताप पर गर्म करने पर यह जल के अणुओं को त्याग देता है और कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, अर्धहाइड्रेट बोलो या हेमीहाइड्रेट बोलो, इसका सूत्र होता है C A S O four half S two O बनाता है, जिसे हम प्लास्टर ऑफ पेरिस शॉर्ट में पी ओ पी भी कहते हैं। ठीक है, तो कैसे होता है, देखो ये हमारा क्या है, जिप्सम है, सी एस ओ फोर, ये हमारा क्या है, इसको भी याद कर लो, जिप्सम। ये हमारा जिप्सम है, इसको हमने 373 केल्विन ताप पे गर्म किया, ये मेरा क्या बन गया, प्लास्टर ऑफ पेरिस। इसका सूत्र होता है C S O four half S two O और पानी के डेढ़ मोल अलग हो जाते हैं। ठीक है, और जैसे ही अगर आप इसमें जल मिला दोगे, प्लास्टर ऑफ पेरिस में जैसे जल मिला दोगे फिर से जिप्सम बन जाएगा। ठीक है, ये प्लास्टर ऑफ पेरिस है, इसमें जल मिला फिर से क्या बन जाएगा, जिप्सम बन जाएगा। देखो ये आपका क्या है, प्लास्टर ऑफ पेरिस है, पानी मिलाया फिर से क्या बन गया, जिप्सम बन गया। उपयोग क्या है, सबसे बड़ा उपयोग है देखो, हड्डियों को जोड़ने में, घर की पुट्टी करने में, मूर्ति बनाने में, डिजाइन बनाने में, है ना, तो ये इसके उपयोग है। टूटी हुई हड्डियों को सही जगह पर स्थिर रखने के लिए, खिलौने तथा सजावट का सामान बनाने में, दीवार की सतह को चिकना बनाने में, है ना, पुट्टी वगैरह करने में, ये इसके उपयोग है। तो आशा करता होगा इस वन शॉट वीडियो में मैंने आपको ये चैप्टर आसानी के साथ समझा दिया है। जितना मैंने पढ़ा है बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन यहीं से आएगा और इससे आसान और आपको पूरे यूट्यूब में ढूंढने से भी वीडियो नहीं मिलेगी। हो सकता है आपको मेरी आवाज़ थोड़ी अजीब लगी हो, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, बट जो भी मैंने पढ़ा है एकदम परफेक्ट वे में पढ़ा है, सिंपल एंड सटीक वे में पढ़ा है। आपके अच्छे नोट्स भी बने होंगे, आपको फट से एक बार में समझ में भी आ गया होगा। वीडियो को ज़रूर शेयर करें, बाकी मैंने सब कुछ पढ़ा रखा है, एक बार चैनल पर जाकर ज़रूर देखें। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, जो कि बिल्कुल फ्री है, और नोटिफिकेशन बेल पर प्रेस ज़रूर कर लें। मिलते हैं आपसे नए वीडियो में, अपना ख्याल रखें। अगर किसी भी वीडियो की ज़रूरत हो तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। जय हिंद।